जब भी हो गई है चाहिए नहीं होई है एडवाइस चाहिए शादी से रिलेटेट तो हमेशा किसी ऐसे इंसान से बात करो जिसकी शादी हो गई हो प्रैस कि जब भी अपना आड केंपेंच चलाते हैं तो वहां से पीछे से डिफाइन करते हैं कि यह मेरी आड दिखनी चाहिए ठाइसा एनसान से करनी चाहिए लिए कि आपका मांड ऐसे और मैंने बनाया पहले मैंने आपको अपनी आड दिखाई पिर अपनेया को गुलाया पिर आपका मैंने बनायाँ आपको कह रहा हूं ऐसी ही लड़की से शादी करू कि multi- noun में गूरू की ज़रूत है जो हमें एक राइट पाथ पर लेके जाएं मीदे किसी को भी फॉलो करने लग जाते हैं तो इस č COR talked of the GPA लू करना चाहिए जो मन कहता है उसको फॉलो करना चाहिए या फिर जो सब कहते हैं उसको फॉलो करना चाहिए जैसे पहले के जमाने में अगर आपको spiritual path पे चलना है तो आपको किसी गुरू के पास जाना होता था ये भार से नहीं आया आपके अंदर आपके खुद के अंदर से आया क्योंकि आपको जरुवत थी उस point पे किसी की guidance की तब आपने seek किया guidance को आज क्या हो रहा है इसका exact opposite हो रहा है आपको चाहे जरुवत है या नहीं है इतने गुरू हो गए है जो आपके पास आ रहे हैं आप उनके पास नहीं जा रहे हो ऐसे बहुत सारे गुरू हैं जिनकी ads चल रही है YouTube के उपर और Instagram के उपर एक spiritual गुरू जो कह रहा है कि desire में कुछ नहीं पड़ा है और वो अपनी ad चला रहा है ad किसलिए desire है ताकि और लोग आए अच्छा उससे क्या होगा और donation आएगी उससे क्या होगा और ad चलेगी वो आपके उपर अपने जो thoughts हैं उसको impose कर रहे हैं चाहे आपको guidance की जरूरत है या नहीं है चाहे आपकी वो age है या नहीं है किस तरह के इंसान से शादी करें मैं बताता हूँ ये देखो ये वीडियो है ना और ये topic है और मज़ीगी बात क्या है कि आप लोग इतने घोचू हो कि आप इतना भी inquire नहीं करते हो कि वो इंसान जिस topic के बारे में बोल रहा है उससे related उसके पास में कोई experience है भी या नहीं है मतनब शादी which is an extremely complex topic इससे complicated कुछ नहीं हो सकता है पूरी दुनिया में एक ही time पे एक इंसान के साथ आप रहना भी चाहते हो और उसको छोड़ना भी चाहते हो एक साथ दोनों चीज़े हो रही होती है अब ऐसे time पे आपको जरुत है एक ऐसे इंसान की जो space से निकला हो वो आपको सही guide कर पाएगा जिसके साथ में ये चीज हो चुकी हो जिसने खुद इसको face किया हो तो वो आगर कि आपको बोल सकता है कोई बात नहीं छोटे मुटे issues है जाने दो एक दो दिन के लिए थोड़ा सा space maintain कर लो सब ठीक हो जाएगा उस time पे आपको जरुत है किसी ऐसे इंसान की जो experienced हो in this particular situation लेकिन हुआ क्या आपकी लड़ाई हुई है अभी-अभी अपने पती से या पत्नी से अब YouTube पे आपने हाट देखी और वहाँ पे exactly वही है जो आप सोच रहे हो क्योंकि ये जो social media platforms है इनका algorithm ऐसे ही काम करता है इनको पता लग जाता है कि आपको वही वीडियोज एकदम से दिखने लग जाएंगी वही content दिखने लग जाएगा अब आप उस शॉट से गए उस गुरू के पास में आप कहो कि यार बात तो सही है जब लड़ाई होती है उस इंसान से जिसके साथ आप relationship में होते हो तो life की धज्या उड़ जाती है कुछ समझ नहीं आ रहा हता है कि क्या हो रहा है तो ये गुरू आपके पास में सपोर्ट बन करके आ जाता है कि अरे इस सब में कुछ नहीं पड़ा है यही आपके दिमाग में चल रहा है और यही आ करके उस गुरू ने बोला किस लिए करते हो शाथी अपनी हवस की आख को बुजाने के में आपने को हाँ यही तो है यह मुझे पहले नहीं पता थी बात यह गुरू जी पहले क्यों नहीं मिले मुझे अब आप सब छोड़ छाड़ करके उस गुरू जी के पास में जागर के बैठ गए अगले कुछ दिनों के अंदर-अंदर आपका ऐसा ब्रेनवाश हो गया है जो आपको खुद भी नहीं पता है तो यह एक बहुत ही खतरनाक सिचुएशन है आपको इतना एलर्ट रहना होगा आज के टाइम में जिसकी कोई हद नहीं है नहीं तो आपकी लाइफ बहुत बढ़िया चल रहे होगी और एकदम से ही लाइफ की धज्या हो जाएगी और आपको पता भी नहीं लगेगा हुआ क्या है और मैं बता रहा हूँ आपको वज़े क्या है एक ऐसा इंसान जिसको खुद कुछ नहीं पता है वो आकर के आपको गाइड कर रहा है उस टॉपिक के बारे में अब उसकी गाइडन्स कैसी होगी इन बातों को अगर आप समझ गए तो बच जाओगे नहीं तो they are coming after you through all means and with all might क्यों क्यों क्योंकि आज का जो एज़ ग्रूप है न यह सेशन का यह है 25 साल से 30 साल के बीच में तो यह एज ग्रूप बिलकुल perfect है उन लोग के लिए क्योंकि अभी आप लोग की जेब में पैसा है अब बचारा एक student है उसकी जेब में पैसा ही नहीं है तो वो क्या देगा इन लोगों इस कि जब ये अपना ad campaign चलाते हैं तो वहाँ से पीछे से define करते हैं कि ये मेरी ad दिखनी चाहिए पच्छिस साल से चालिस साल के हैं, पचास साल के लोगों को, तो ये जो बात मैं कर रहा हूँ it is like need of the hour especially topics related to relationship, marriage इसके बारे में अगर कोई बात कर रहा है it's a big red flag people on YouTube that I'm aware of, I'm sure आपको भी पता होगा, शादी की ऐसी image बना रहे हैं आप लोगों के mind में जो बिलकुल unreal है, impractical है जो कहीं exist ही नहीं करती है कि शादी ऐसी इंसान से करनी चाहिए जिसका ऐसा mindset हो जैसा आपका mindset है, अच्छा ये आपका mindset कैसे बना, मैंने बनाया, पहले मैंने आपको अपनी ad दिखाई, फिर अपने यहां पे बुलाया, फिर आपका एक mindset बनाया, अब आपको कह रहा हूँ ऐसी ही ललकी से शादी करो, तो आप ही करवा दो कभी भी अगर आपको advice चाहिए, या कोई confusion है या लडाई जगड़ा हुआ है, हो गया चाहिए नहीं हुई है, advice चाहिए, शादी से related, तो हमेशा किसी ऐसे इंसान से बात करो जिसकी शादी हो गई हो आपकी भी शादी हो गई सर आपकी कहते है ही छोड़ेंगे और आपको एक और मज़दार बाद बता रहा हूं जो इस तरह के जोग जादा मारेंगे ना उनके relationship उतनी बढ़िया है उस relationship में मजाग के लिए space है इसका मतलब relation अच्छा है और आप लोगों क्या लग रहा है जिनकी शादी नहीं हुई है कि क्योंकि इससे related लोग इतना मजाग करते हैं तो सब दुखी है जब इंसान दुखी होता है तो वो मजाग नहीं करता है तो उसको मजाग तन करता है मजाग बुरा लगता है तो जैसा आप सोच रहे हो exact उसको उल्टा है बट यह बाते कौन समझ सकता है जिनकी शादी हो गए उनको समझ आ जाएगी मैं क्या कह रहा हूँ शादी बुरी नहीं है आपकी शादी हो गई है नहीं सर मैं तो वैसे बता रहा हूँ अब इन्होंने क्या कहा डिपेंडिंग अपॉन पार्टनर पार्टनर क्या होता है पार्टनर तो एक मैंजिनेशन है जो आपके माइंड में है और मज़ेगी बात क्या है कि यह imagination दो तरीके से बनती है, एक है जो Bollywood बनाता है आपके माइंड में कि सब कुछ बहुत अच्छा है हम साथ साथ है, घर में आ रहे है साथ बहु साथ में मिल करके लूडो केल रही है तो एक extreme आपके माइंड में imagination क्या है, जो Bollywood ने बनाई है या movies ने बनाई है, romance की प्यार महबबत की, शादी की इसकी उसकी, जो पूरी तरह से गलत नहीं है but that is short lived वो कुछ time तक रहता है उसके बाद में उसका जो पूरा structure है, उसका जो पूरा nature है वो change हो जाता है, जो movies में depict कर पाना बहुत मुश्किल होता है क्योंकि movies में सब कुछ या तो black में होता है या white में होता है grey में दिखाना बड़ा मुश्किल है I'm not sure आप में से कितने समझ पा रहे हैं, कितने नहीं मैं क्या गह रहा हूँ, मतलब यहाँ पर problem क्या है हम लोग की problem क्या है, कि जैसी भी movies हमने देखी है, वहाँ पर बड़ा clear एक फर्क होता है कि यह hero है, यह villain है hero है तो अच्छा है, villain है तो बुरा है जबकि actual life में ऐसा नहीं होता है actual life में हर आदमी या हर औरत, बीच में कहीं पर होता है grey area में होता है अच्छा भी होता है, बुरा भी होता है hero भी होता है, villain होता है कभी अच्छा होता है, कभी बुरा होता है तो actual life कहा है, इन दोनों के बीच में है शادी ना बहुत अच्छी है जैसे कि दिखा रहे हैं, ना बहुत बुरी है जैसा कि यह लोग दिखा रहे हैं जो दूसरे extreme में बैठे हैं जो शादी के बारे में कुछ भी बक्वास कर रहे हैं और वो इस तरह की बाते कर रहे हैं जो अगर आपके माइड में गई तो या तो आपकी शादी होगी ही नहीं और अगर गलती से हो गई तो वो टिकेगी नहीं क्योंकि वो क्या कर रहे हैं आपके mind में शादी की एक ऐसी imagination बना रहे हैं जो actual में करें exist ही नहीं करती वो imagination का है उनके खुद के mind में है कि शादी और relationship इस सब में कुछ नहीं पड़ा है जब तक कि आप यह नहीं कर लेते जो मैं कह रहा हूँ खुद को नहीं समझ लेते what you mean by that खुद को नहीं जान लेते उसके बाद किसी ऐसे को ढूंडो जिसके अंदर या तो है desire हो जो खुद को जाना चाहती हो या खुद को जान चुकी हो उससे शादी करो बिल्कुल बक्वास एक imaginary कहानी एक ऐसे इनसान की